अक्सर आपने देखा होगा कि प्रधानमंत्री के बॉडीगार्ड काले चश्मे का प्रयोग करते हैं। जब भी हमारे प्रधानमंत्री कहीं भी भाषण देते हैं या फिर रैली में जाते हैं तो उनके पीछे जो सिक्योरिटी गार्ड या बॉडीगार्ड होते हैं वे काला चश्मा लगाते हैं। पर क्या आपने कभी सोचा है कि प्रधानमंत्री के बॉडीगार्ड काला चश्मा ही क्यों लगाते हैं? अगर नहीं तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। आज हम इसी तथ्य के बारे में बात करने वाले हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त mohit gaur और आप देख रहे हैं learn sabkuch. चलिए शुरू करते हैं और जानते हैं प्रधानमंत्री के बॉडीगार्ड काला चश्मा क्यों पहनते हैं। दरअसल प्रधानमंत्री की सुरक्षा की जिम्मेदारी एसपीजी कमांडो की होती है, यानी कि स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप के कमांडो की होती है। एसपीजी का गठन अठारह सौ चौरासी में तत्कालीन प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी जी की हत्या के बाद हुआ था। जब एसपीजी कमांडो प्रधानमंत्री को सुरक्षा प्रदान कर रहे होते हैं तो उनकी निगाहें चारों तरफ दौड़ रही होती हैं। इस बात का पता किसी भी संदिग्ध व्यक्ति को ना लगे, इसके लिए भी वे काला चश्मा पहनते हैं। साथ ही अगर अकस्मात कहीं विस्फोट हो जाए, बम फट जाए या गोलीबारी होने लगे तो स्वाभाविक ही कुछ देर के लिए आंखें बंद हो जाती हैं, लेकिन इन बॉडीगार्ड्स को हर हालत में अपनी आंखें खोलकर रखनी होती हैं। तो इसके लिए काला चश्मा इन्हें काफ़ी मदद करता है। और जब हम कभी भी कम रोशनी से ज़्यादा रोशनी में जाते हैं तो कुछ सेकंड के लिए हमारी आंखें बंद हो जाती हैं, लेकिन इन बॉडीगार्ड्स को ऐसी स्थिति में भी अपनी आंखें खुली रखनी होती हैं। और कई बार ऐसा होता है कि प्रधानमंत्री की रैली में भगदड़ हो गई और वहाँ काफ़ी अधिक संख्या में धूल उड़ने लगती है, तो ऐसे में कुछ समय के लिए हमें कुछ दिखाई नहीं देता, लेकिन बॉडीगार्ड्स को ऐसी स्थिति में भी सब कुछ देखना होता है और अपनी आंखें खुली रखनी होती हैं। तो ऐसे में काला चश्मा इन्हें काफ़ी मदद करता है। तो आप समझ गए होंगे कि प्रधानमंत्री के बॉडीगार्ड काला चश्मा क्यों पहनते हैं। आशा है वीडियो आपको जरूर अच्छा लगा होगा। वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही सब्सक्राइब बटन पास में दी घंटी ऐसे आइकन को जरूर दबाएं ताकि हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको समय पर पहले पहुंचे। दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि आपका लाइक शेयर ही हमारी मेहनत का फल है। आप किसी भी सहायता से आपके लिए हमारे WhatsApp number seven four six four eight four eight double two पर जाके व्हाट्सअप भी कर सकते हैं। हम दोस्तों फिर हाजिर होंगे एक नई वीडियो और नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat. Thanks for watching, learn sabkuch.